नमस्कार बच्चों, आज हम रशीद, जो कि आपके जैसा ही एक बच्चा है, उसकी कहानी पढ़ने जा रहे हैं। कहानी का नाम है mujhme bhi jaan hai. तो बच्चों, थोड़ी भी देर न करते हुए इस कहानी को आरंभ करते हैं। रशीद के पिता रोज़ जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाते थे। लकड़ियाँ बेचकर जो पैसे मिलते थे उनसे ही उनका गुजारा होता था। एक दिन रशीद के पिता की तबीयत ठीक नहीं थी। रशीद ने कहा, अब्बू, आज मैं लकड़ियाँ काट लाता हूँ। अब्बू बोले, नहीं बेटा, अभी तुम छोटे हो। रशीद ने कहा, अब्बू, आप फिक्र न कीजिए, अब मैं बड़ा हो गया हूँ। रशीद लोहे की कुल्हाड़ी उठाकर चल दिया। वह एक हरे भरे पेड़ के पास पहुंचा। उसने पेड़ काटने के लिए जैसे ही कुल्हाड़ी उठाई, उसे रोने की आवाज़ सुनाई दी। रशीद ने इधर उधर देखा, पर उसे कोई दिखाई न दिया। रशीद ने दोबारा कुल्हाड़ी उठाई तो फिर किसी के रोने की आवाज़ आई। रशीद डर गया, पर वहाँ कोई ना था। अब बच्चों, अगर आप कहीं जाते हो, आप कोई काम कर रहे हो, अचानक से वहाँ कोई आसपास नहीं है और किसी के रोने की आवाज़ सुनाई देने लग जाए तो कोई भी डर जाएगा। तो चलिए बच्चों, आगे देखते हैं आगे क्या हुआ रशीद के साथ। तभी रशीद की नज़र पेड़ पर पड़ी। उसने देखा कि पेड़ रो रहा है। उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने पूछा, तुम क्यों रो रहे हो? पेड़ बोला, क्यों न रोऊं? जब कोई तुम्हें चोट पहुंचाता है तो क्या तुम नहीं रोते? हाँ, रोता हूँ, क्योंकि मुझे दर्द होता है, शरीर से खून निकल आता है, रशीद ने कहा। इसी तरह मुझे भी दर्द होता है जब कोई मुझ पर कुल्हाड़ी चलाता है। पेड़ बोला, तुम्हें दर्द कैसे हो सकता है? तुम तो बेजान हो, तुम में तो जान ही नहीं है, रशीद ने हैरानी से कहा। पेड़ बोला, किसने कहा कि हम पेड़ों में जान नहीं होती? देखो, हम भी तुम्हारी तरह बढ़ते हैं। जैसे तुम छोटे बच्चे से बढ़ते बढ़ते आदमी बन जाते हो, हम भी नन्हे पौधे से बढ़कर पेड़ बन जाते हैं। तुम्हारी तरह जीवित रहने के लिए हमें भी हवा, पानी और भोजन की आवश्यकता होती है। हाँ, हम तुम्हारी तरह चलते फिरते नहीं हैं। पेड़ की बातें सुनकर रशीद की हैरानी और भी बढ़ गई। वह बोला, लेकिन मेरे अब्बू तो रोज लकड़ियां काट कर लाते हैं। पेड़ फिर बोला, तुम्हारे अब्बू सूखे हुए पेड़ों को काटते हैं, हरे भरे पेड़ों को नहीं।
हम पेड़ तो तुम्हें फल, लकड़ी, गोंद, दवाई, रबर और अन्य चीज़ें देते हैं। वायु को साफ करते हैं जो तुम्हारे लिए सांस लेने के लिए आवश्यक है। तुम्हारे अब्बू भला हमें क्यों काटेंगे? रशीद को बात समझ में आ गई। वह बोला, पेड़ भाई, मुझसे गलती हो गई, मुझे पता नहीं था। रशीद कुल्हाड़ी उठाकर सूखे पेड़ की खोज में आगे बढ़ गया। तो बच्चों, इस तरह से यह कहानी समाप्त हुई। इस कहानी से भी हमने कुछ सीखा। हर कहानी से हम कुछ ना कुछ सीखते हैं ना। तो ये बच्चों, इस कहानी से हमने यह सीखा कि पेड़ पौधे चल फिर नहीं सकते, बोल नहीं सकते, पर फिर भी उनमें जान होती है। उन्हें भी हमारी तरह दर्द होता है। कई बार हम बगीचे में खेलते खेलते फूल तोड़ लेते हैं, उनकी पत्तियां तोड़ लेते हैं, पर अब जब हम यह जान गए हैं कि पेड़ पौधों में भी जान होती है, हम ऐसा नहीं करेंगे।